नमस्कार, सुप्रभात, स्वागत है आप सभी का। मैं हूँ आपके साथ प्रीति। आइए शुरुआत कर लेते हैं हेडलाइंस के साथ। राज्यसभा में अवरोध से मंत्री का जवाब नहीं हो पाया पूरा। विपक्ष का सरकार पर तनाव और टकराव बढ़ाने का आरोप। जेटली ने कहा, देश तोड़ने की सोच का नहीं होना चाहिए समर्थन। रेल बजट में रेलवे की माली हालत बेहतर बनाने पर जोर, नहीं बढ़ा यात्री किराया और माल भाड़ा। 2020 तक सबको कंफर्म टिकट का वादा। संसद में आज आर्थिक सर्वे, वित्त मंत्री अरुण जेटली करेंगे पेश। अर्थव्यवस्था के आंकड़ों के साथ भविष्य की नीतियों का होगा खाका। कन्हैया फिर एक दिन की पुलिस हिरासत में, उमर खालिद और अनिर्बन से आमने सामने होगी पूछताछ। पटियाला कोर्ट परिसर मारपीट मामले में सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई आज। हरियाणा में लापरवाही बरतने के आरोप में रोहतक के आईजी श्रीकांत जाधव निलंबित, दो डीएसपी पर भी गिरी गाज। पुलिस का दावा, हिंसा करने में बाहरी लोग भी शामिल। राज्यसभा में कल जेएनयू और हैदराबाद यूनिवर्सिटी में रोहित वेमुला मामले पर बहस हुई। चर्चा के बाद मानव संसाधन विकास मंत्री स्मृति ईरानी ने चर्चा का जवाब देना शुरू किया। उन्होंने हैदराबाद यूनिवर्सिटी और जेएनयू में सरकारी दखल के आरोपों को खारिज करते हुए यूनिवर्सिटी की तरफ से दिए गए पत्रों का हवाला दिया, लेकिन विपक्षी सदस्यों ने मानव संसाधन विकास मंत्री के कुछ टिप्पणियों पर आपत्ति जताई, जिसके बाद सदन में अवरोध पैदा हो गया। सत्ता पक्ष और विपक्ष के बीच तीखी नोकझोंक जारी रही। इसके बाद उपसभापति ने सदन की कार्रवाई कल तक के लिए यानी आज तक के लिए स्थगित कर दी।
Yechury sees his party as a private agency. My humble apologies, Mr. Yechury, I'm quoting Rohit. These are not my words. And he's waiting until this amendment is made so that he would convince his party to take Dalits into leadership. Or he is just of the feeling that private sector will be damaged automatically if once industries are compelled to take Dalits into theirs. The Vice Chancellor of Haryana Central University, appointed on the 28th of February 2009, sir, was the DUSU and NSUI President, Moolchand Sharma ji.
इधर विपक्षी दल मानव संसाधन विकास मंत्री के जवाब से संतुष्ट नहीं दिखे। सीपीएम ने सरकार के जवाब को नाकाफी बताया। वहीं कांग्रेस ने आरोप लगाया कि सरकार देश में तनाव और टकराव बढ़ाना चाहती है। जेडीयू ने मानव संसाधन विकास मंत्री पर मर्यादाओं को भंग करने का आरोप लगाया। वहीं बीएसपी ने सरकार पर धार्मिक भावनाओं को भड़काने का आरोप लगाया।
The government, it was a deliberate attempt to filibuster the whole discussion. The government had absolutely no answers to the questions that were raised, to the most fundamental questions that were raised in the debate. They tried to distract it through, through saying such blasphemous things.
तमाम विपक्ष के सांसद हमने इसका विरोध किया है। हमको लगता है कि सरकार देश में तनाव और टकराव बढ़ाना चाहती है और इनकी हर साजिश, हर ये हरकत सुनियोजित है।
संसद की स्थापित परंपराएँ हैं। देवी देवता पैगंबर के विषय में जो आपत्तिजनक टिप्पणी है वो सदन के रिकॉर्ड में नहीं आनी चाहिए। श्रीमती ईरानी ने आज सभी मर्यादाओं को भंग किया।
सही मुद्दे पर आने के बजाय तो उसने ऐसा मुद्दा छेड़ दिया धर्म का, हाँ, ऐसा धर्म का मुद्दा छेड़ दिया कि जिसमें जिसकी वजह से समाज बढ़ जाए। मैं समझती हूँ ये ठीक नहीं है।
मगर मंत्री को बोलने नहीं देना और सब ओर से अपने अपने हिसाब से जो भी कहना है, संबंधित, कनेक्टेड, अनकनेक्टेड, कुछ भी आप आरोप कर सकते हैं। जब जवाब का वक्त आएगा, आप जवाब सुनने के लिए तैयार नहीं है। This is the greatest sign of intolerance.
इससे पहले जेएनयू और हैदराबाद केंद्रीय विश्वविद्यालय से जुड़े विवाद पर चर्चा के दौरान राज्यसभा में सत्ता पक्ष और विपक्ष ने एक दूसरे पर जमकर आरोप लगाए। कांग्रेस और सीपीएम ने इन विवादों की जाँच के लिए सदन की समिति बनाने की मांग की। वहीं बीजेपी ने साफ किया कि वो अलग-अलग विचारधाराओं के पक्ष में है, लेकिन देश विरोधी गतिविधियों को बर्दाश्त नहीं करेगी।
केंद्रीय विश्वविद्यालयों के मौजूदा हालात पर चर्चा की शुरुआत सीपीएम सांसद Sitaram Yechury ने की।
But the point is creating an egalitarian society where
उन्होंने आरोप लगाया कि सरकार विरोधी आवाज को दबाकर अपनी विचारधारा थोपना चाहती है। राज्यसभा में विपक्ष के नेता गुलाम नबी आजाद ने सरकार को सलाह दी कि वो राष्ट्रीयता की ढाल बनाकर समाज को बांटने की कोशिश न करें।
और विपक्ष का कोई भी लीडर उसका चेयरमैन होना चाहिए और जो फंक्शनिंग ऑफ यूनिवर्सिटीज का हम एक मांग करते हैं कि एक हाउस कमेटी होनी चाहिए और विपक्ष का और हाउस कमेटी होनी चाहिए हमारी, और विपक्ष का कोई भी लीडर उसका चेयरमैन होना चाहिए और जो फंक्शनिंग ऑफ यूनिवर्सिटीज का देखे।
please do not castigate these students or the university. Please stop this tirade against them, because in order to advance your brand of nationalism, in order to advance and, and transform the secular democratic Republic of India into a version of a theocratic fascistic Hindu Rashtra.
वहीं वित्त मंत्री और नेता सदन अरुण जेटली ने चर्चा में हस्तक्षेप करते हुए सरकार की कार्रवाई का बचाव किया।
Neither the National Democratic Alliance nor the BJP nor this government program on the 9th of uh,
उन्होंने साफ किया कि सरकार दूसरी विचारधाराओं का सम्मान करती है, लेकिन देशद्रोही गतिविधियाँ बर्दाश्त नहीं की जाएंगी।
ignore the real facts and then say academic freedom. ये नहीं कि मैं हिंसा के खिलाफ हूं और Neither the National Democratic Alliance nor the BJP nor this government ever subscribes to this philosophy that only one idea must mature and grow in universities. We are, we are entitled to be criticized. I have absolutely no difficulty with that.
BSP ने रोहित वेमुला की आत्महत्या की जाँच करने वाली समिति में दलित सदस्य को शामिल करने की मांग की तो समाजवादी पार्टी ने जम्मू
जो न्यायिक जांच आयोग बना है उसमें शेड्यूल कास्ट का अपॉइंटमेंट होना,
जम्मू कश्मीर में जाकर के अपने सहयोगियों के जुलूस में आने वालों
कश्मीर में देश विरोधी गतिविधियाँ करने वालों को गिरफ्तार करने की मांग की।
जो न्यायिक जांच आयोग बना है उसमें शेड्यूल कास्ट का अपॉइंटमेंट होना निहायत जरूरी है ताकि दलितों में न्याय के प्रति विश्वास बढ़े।
जम्मू कश्मीर में जाकर के अपने सहयोगियों के जुलूस में आने वालों की निशानदेही करो, वहाँ आप पाओगे कि कौन जो है राष्ट्र विरोध में है और कौन राष्ट्र पक्ष में।
इस मुद्दे पर अल्पकालिक चर्चा बुधवार को होनी थी, लेकिन अवरोध के चलते चर्चा नहीं हो पाई थी। नव विक्रम सिंह के साथ विशाल दहिया, Rajya Sabha TV.
दिल्ली की एक अदालत ने देशद्रोह के आरोप में गिरफ्तार जेएनयू छात्र संघ अध्यक्ष कन्हैया कुमार को एक दिन की पुलिस हिरासत में भेज दिया। पुलिस ने कन्हैया के फिर से रिमांड पर लिए जाने की मांग की थी। पुलिस इस मामले में उमर खालिद और अनिर्बन भट्टाचार्य से आमने सामने पूछताछ करना चाहती है। कन्हैया को 12 फरवरी को गिरफ्तार किया गया था। इस बीच अदालत ने दिल्ली पुलिस को उमर खालिद और अनिर्बन के आवाज के नमूने एकत्र करने की अनुमति देने से इनकार कर दिया है। वहीं सुप्रीम कोर्ट पटियाला हाउस अदालत परिसर में कन्हैया और बाकी लोगों के साथ हुई मारपीट के मामले में तीन वकीलों पर न्यायालय की अवमानना से जुड़ी याचिका पर आज सुनवाई करेगा। याचिका में इस घटना की जांच के लिए विशेष टीम के गठन की मांग की गई है। संसद में आज 2015-16 का आर्थिक सर्वेक्षण पेश किया जाएगा। आर्थिक सर्वे से ये पता चलता है कि पिछले वित्त वर्ष में देश की आर्थिक स्थिति कैसी रही। भविष्य की आर्थिक नीतियों का खाका तैयार करने में ये सर्वे कारगर साबित होता है। सर्वे में वित्त मंत्री अर्थव्यवस्था से जुड़ी हर गतिविधि का लेखा जोखा रखेंगे। इसमें विकास दर की तस्वीर पेश करते हुए राजकोषीय मजबूती पर ध्यान देने के लिए जरूरी कदमों का भी उल्लेख होगा। महँगाई को कम और स्थिर रखने के उपायों को भी शामिल किया जाएगा। सर्वे में वित्त मंत्री समझाने की कोशिश करेंगे कि बाहरी हालात का अर्थव्यवस्था पर किस तरह से असर पड़ रहा है। सर्वे में उद्योग जगत के आंकड़ों की जानकारी, कृषि में विकास की रफ्तार के साथ सेवा क्षेत्र की रूपरेखा भी मिलेगी। बीते मानसून का खेती पर पड़ने वाले असर को रेखांकित किया जाएगा। इसके अलावा विदेशी मुद्रा भंडार के आंकड़े भी आर्थिक सर्वेक्षण में शामिल होंगे।
रेल मंत्री सुरेश प्रभु ने कल संसद में 2016-17 का रेल बजट पेश किया। इसमें यात्री किराए और माल भाड़े में कोई बढ़ोतरी नहीं की गई है। बजट में चार स्पेशल फैसिलिटी वाली ट्रेनें चलाने और नए रेलवे कॉरिडोर बनाने का ऐलान किया गया है। इसके अलावा ट्रेनों की स्पीड बढ़ाने, 2020 तक सबके लिए रिजर्वेशन और समय पर गाड़ियाँ चलाने का लक्ष्य रखा गया है। इस बार बजट में रेलवे के लिए एक लाख इक्कीस हजार करोड़ रुपए के योजना व्यय का प्रस्ताव किया गया।
रेल मंत्री सुरेश प्रभु ने गुरुवार को रेल बजट पेश करते हुए 2020 तक रेलवे की योजनाओं का खाका पेश किया। बजट में रेल मंत्री ने तीन नई ट्रेनें चलाने का ऐलान किया। इसमें तेजस, हमसफर के अलावा उदय नाम से डबल डेकर ट्रेन चलेगी। इसे बिजी रूट पर रात में चलाया जाएगा। इसके अलावा अंत्योदय एक्सप्रेस लंबी दूरी की ट्रेन होगी। इसमें कोई भी रिजर्वेशन कोच नहीं होगा। साथ ही ट्रेनों में दीनदयाल अनरिजर्व कोच लगाए जाएँगे।
I am announcing three telex services to ensure cost recovery by way of tariff and non-tariff measures. Humsafar would be fully air-conditioned third AC service with an optional service for meals. Tejas, on the other hand, will showcase the future of train travel in India, operating at a speed of 100, 130 kilometers per hour and above. It will offer onboard services such as entertainment, local cuisine, Wi-Fi, etc.
Budget में महानगरों में रेल सेवाओं के विस्तार पर विशेष जोर दिया गया है। इसके तहत अहमदाबाद मुंबई के बीच हाई स्पीड कॉरिडोर और कोलकाता में एक्सप्रेस कॉरिडोर बनाया जाएगा। मुंबई में रेलवे स्टेशनों को मेट्रो स्टेशन और एयरपोर्ट से जोड़ा जाएगा। दिल्ली के रिंग रोड की तर्ज पर रिंग रेलवे शुरू होगी। मिशन रफ्तार के तहत ट्रेनों की स्पीड बढ़ाई जाएगी। मालगाड़ी की औसत रफ्तार 50 किलोमीटर और पैसेंजर ट्रेनों की औसत गति 80 किलोमीटर प्रति घंटे करने का लक्ष्य रखा गया है।
Delhi, our national capital, is under severe stress from rising pollution level and can be provided relief by reviving the ring railway system comprising of 21 stations. We will partner with the state government to develop this infrastructure.
Ajmer, Amritsar, गया, सारनाथ और वाराणसी जैसे धार्मिक स्थानों के स्टेशनों का रेनोवेशन किया जाएगा। सुरेश प्रभु ने पिछले साल के बजट में रेलवे के कायाकल्प का रोड मैप पेश किया था और इस बार के रेल बजट के जरिए अगले चार साल का विजन सबके सामने रखने की कोशिश की गई है। Arvind Kumar Singh, Rajya Sabha TV.
Rail budget में बुजुर्गों और महिलाओं के साथ आम यात्रियों को बेहतर सेवाएँ देने का प्रस्ताव किया गया है। साथ ही कई स्टेशनों को हाईटेक बनाने का ऐलान किया गया है। ट्रेनों में सफाई पर विशेष जोर और शिकायत के लिए नई फोन लाइन शुरू करने का ऐलान किया गया है।
Bachchan ji, when he said, नव उमंग, नव तरंग, जीवन का नवा प्रसंग, नवल चाह, नवल राह, जीवन का नव प्रवाह.
Rail मंत्री सुरेश प्रभु ने बजट में रेल सेवाओं के आधुनिकीकरण और रेलवे को हाईटेक बनाने को लेकर कई ऐलान किए। इसमें बच्चों, महिलाओं और बुजुर्गों की सुविधाओं पर विशेष जोर दिया गया है।
Madam, for the year 2016-17, Kharagpur to Vijayawada,
ट्रेनों में सीनियर सिटीजन और महिलाओं का आरक्षण कोटा बढ़ाया जाएगा। अब स्टेशनों में बेबी फूड, हॉट वाटर और दूसरी चीजें भी मिलेंगी।
we are increasing the senior citizen quota per coach by 50%, resulting in almost 120 lower berths per train for senior citizens.
We added more escalators and lifts, reserved more middle bays in coaches for movement security.
यात्रियों की शिकायत के लिए नई फोन लाइन एक सौ बयासी शुरू होगी। वहीं मुसाफिर हेल्पलाइन एक सौ उनतालीस से टिकट कैंसिल कराए जा सकेंगे। टिकट बुकिंग के वक्त बीमा की वैकल्पिक सुविधा भी मिलेगी। स्टेशनों को हाईटेक बनाने के लिए दो साल में 400 स्टेशनों को वाईफाई और 300 से ज्यादा स्टेशनों को सीसीटीवी से लैस किया जाएगा।
We introduced Wi-Fi services at stations, especially for our youth and business travelers. The process has begun. We intend to commission Wi-Fi services at 100 stations this year and 400 more stations in the next two years.
Rail budget में ट्रेनों और स्टेशनों की सफाई पर ध्यान दिया गया है। स्टेशनों में तेरह हजार और ट्रेनों में सत्रह हजार बायो टॉयलेट लगाए जाएंगे। 400 से ज्यादा स्टेशनों पर आईआरसीटीसी ई कैटरिंग सर्विस भी दिखेगी। रेल बजट में बिना किराया बढ़ाए रेल में बेहतर सुविधाएं और सुरक्षा की गारंटी देने की कोशिश की गई है। विशाल दहिया के साथ रविंद्र सिंह शरण, Rajya Sabha TV.
किराए और माल भाड़े में बढ़ोतरी तो नहीं हुई, लेकिन आय बढ़ाना रेलवे के सामने सबसे बड़ी चुनौती है। चालू वित्त वर्ष में आमदनी लक्ष्य से कम है। ऐसे में रेलवे ने धन जुटाने के लिए दूसरी योजनाएं तैयार की हैं।
These are challenging times, maybe one of the toughest. We are faced with two headwinds, entirely beyond our control. Tepid growth of our economy's core sectors due to international slowdown and the looming impact of the Seventh Pay Commission. I rise to present before this august House the statement of estimated receipts and expenditure for the year 2016-17 for the Indian Railways.
Rail मंत्री सुरेश प्रभु ने शुरुआत में ही ये साफ कर दिया कि समय चुनौतियों से भरा है। वैश्विक मंदी और सातवें वेतन आयोग ने आय बढ़ाने की क्षमता सीमित कर दी है और यही वजह है कि आगामी वित्त वर्ष में रेलवे का परिचालन खर्च बानवे फीसदी पर पहुंच जाएगा।
Let me begin with a couple of personal experiences. As a Railway Minister of India, I visit number of places and our core objective is to improve the quality of customer experience at an individual level, becoming engine of ordinary working expenses grew by 32.5% in year 2008-2009 due to the impact of the Sixth Pay Commission, while we are targeting to restrict the growth of ordinary expenses only by 11.6% in 2016-17.
फिलहाल ये नब्बे फीसदी है, यानी एक रुपए में रेलवे के बानवे पैसे खर्च होंगे और निवेश के लिए बचेंगे महज आठ पैसे। चालू वित्त वर्ष में रेलवे ने यातायात से एक लाख तिरासी हजार पाँच सौ अठहत्तर करोड़ रुपए कमाने का लक्ष्य रखा था, लेकिन इसमें पंद्रह हजार सात सौ चौहत्तर करोड़ रुपए की कमी का अनुमान है। आगामी वित्त वर्ष में रेलवे ने एक लाख चौरासी हजार आठ सौ बीस करोड़ रुपए की आय का लक्ष्य रखा है। यात्री किराए से इक्यावन हजार बारह करोड़ रुपए मिलने की उम्मीद जताई गई है। रेलवे पांच करोड़ टन माल ढुलाई की उम्मीद कर रहा है। वहीं पेंशन पर पैंतालीस हजार पाँच सौ करोड़ रुपए खर्च करने होंगे।
With an optimistic outlook for the economy and various measures outlined later, we hope to generate revenues of the order of one lakh eighty-four thousand eight twenty crore next year, 10.1% higher than the revised target for the current year.
रेलवे के आधुनिकीकरण के लिए अगले पाँच साल में आठ लाख पचास हजार करोड़ रुपए खर्च करने का प्रस्ताव है। इसमें से एक लाख इक्कीस हजार करोड़ रुपए वित्त वर्ष 2016-17 में निवेश किए जाएँगे। आमदनी बढ़ाने के लिए स्टेशनों और पटरियों के आसपास की भूमि से आय अर्जित करने का भी प्रस्ताव है। ट्रेनों और स्टेशनों पर विज्ञापनों को भी बढ़ावा दिया जाएगा।
We will exploit new sources of revenue so that every asset, tangible or non-tangible, gets optimally monetized. New manak, new norms, each rupee that get expensed will be re-examined to ensure optimal productivity and optimize each activity.
rail मंत्री ने रेलवे बोर्ड के पुनर्गठन का प्रस्ताव भी रखा है। इसका मकसद रेलवे के सभी अंगों में समन्वय के साथ व्यावसायिक सोच को बढ़ावा देना है।
Sanrachna, new structure. We need to reimagine the conventional ways of solving issues, cooperation, collaboration, creativity, and communication.
Arvind Kumar Singh, Rajya Sabha TV.
केंद्र सरकार ने जेएनयू और पटियाला हाउस कोर्ट मामले में दिल्ली पुलिस की तरफ से की गई कार्रवाई का बचाव किया है। राज्यसभा में कल राजधानी का कानून व्यवस्था पर ध्यानाकर्षण प्रस्ताव पर चर्चा के दौरान विपक्ष ने सरकार पर पटियाला हाउस कोर्ट के आरोपियों को बचाने का आरोप लगाया।
दिल्ली में कानून व्यवस्था को लेकर राज्यसभा में गुरुवार को ध्यानाकर्षण प्रस्ताव पर चर्चा हुई।
देखिए, एक्शन का जहां तक मैं कह सकता हूं कि एक साल के अंदर दिल्ली में कोई भी कम्युनल टेंशन अथवा कम्युनल वायलेंस की कोई घटना
बहस का जवाब देते हुए गृहमंत्री ने जेएनयू और पटियाला हाउस कोर्ट मामले में दिल्ली पुलिस का बचाव किया।
नहीं। ये, ये भी हमारा अचीवमेंट है। पटियाला हाउस कोर्ट की जो घटना है बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण है, उसकी मैं निंदा करता हूं। पहले भी निंदा किया था और आज भी मैं निंदा करता हूं। जो भी विधि सम्मत है वह कार्रवाई हमारी दिल्ली पुलिस ने की है। वैसे हमारी सरकार का जहां तक प्रश्न है, पुलिस के इन्वेस्टिगेशन के काम में हम कभी भी हस्तक्षेप नहीं करते हैं।
Mr.
Police, while exercising restraint in the Patiala House Court's premises, did not use force because, because there was a full possibility of stampede due to limited space in the court premises and use of tear gas would have interfered with the working of the court.
Minister, you proceed. Please.
इससे पहले चर्चा में हिस्सा लेते हुए कांग्रेस समेत दूसरे दलों के सांसदों ने जेएनयू और पटियाला हाउस कोर्ट के मामले में पुलिस की कार्रवाई को लेकर सरकार को घेरने की कोशिश की थी।
That this government has allowed the rule of law and order in national capital to collapse by encouraging, sponsoring and supporting violence and unlawful activities and attacks on citizens, even in the precincts of the courts and outside the courts.
Answer to us how this violence took place. Unless, unless there was some support from the political masters. I am I, in the all-party meeting, I told the Prime Minister, I believe in straightforward talk.
Okay. So K.C. Tyagi?
I ask you, without the political masters' approval, Delhi police could have remained silent.
मापदंड तो एक सा होना चाहिए ना, मापदंड एक सा होना चाहिए। अगर कोई कश्मीर से आकर नारा लगाता है वो भी दंडनीय है, और अगर कोई यहाँ नाथूराम गोडसे को गांधी की हत्या करने वाले की पूजा करने की कोशिश करता है, महिमा मंडित करने की कोशिश करता है, तो वो भी दंडनीय है।
कि हमने यह मुकम्मल व्यवस्था सुनिश्चित की है।
सरकार ने सदन को भरोसा दिलाया कि अगर पुलिस की ओर से कोई लापरवाही बरती गई है तो दोषी पुलिसकर्मियों पर कार्रवाई की जाएगी।
यानी ई एफ I R भी यदि धाराएँ कौन सी लगी हैं, कमजोर लगी हैं, धाराएँ मजबूत लगी हैं, अब इन सब इन सब सारी चीजों का फैसला होम मिनिस्टर करेगा, इसका फैसला होम मिनिस्टर करेगा।
गृह मंत्री ने राजधानी में कानून व्यवस्था बनाए रखने में दिल्ली पुलिस की कोशिशों की तारीफ भी की। विशाल दहिया, Rajya Sabha TV.
अरुणाचल प्रदेश में मुख्यमंत्री कालिखो पुल की सरकार ने विधानसभा में बहुमत साबित कर दिया है। विधानसभा 40 विधायकों ने उनका समर्थन किया, जिसमें 27 विधायक कांग्रेस के हैं। इनके अलावा बीजेपी के 11 और दो निर्दलीय विधायकों ने भी कालिखो का समर्थन किया। 60 सदस्यों वाली विधानसभा में फिलहाल अट्ठावन सदस्य हैं। वहीं कांग्रेस के वरिष्ठ विधायक वानकी लोवांग को विधानसभा अध्यक्ष चुना गया। लोवांग को 40 सदस्यों का समर्थन मिला, जबकि कांग्रेस के 17 विधायकों ने वोटिंग में हिस्सा नहीं लिया। महाराष्ट्र के पालघर में मिड डे मील खाने से 200 से ज्यादा छात्र बीमार हो गए। इनमें से कई छात्रों की हालत नाजुक बनी हुई है। बीमार छात्रों को स्थानीय अस्पताल में भर्ती कराया गया है।
महाराष्ट्र के पालघर जिले के विक्रमगढ़ के सरकारी अस्पताल में उस समय अफरा तफरी मच गई जब करीब 200 से ज्यादा बीमार बच्चों को भर्ती कराना पड़ा। बताया जा रहा है कि मिड डे मील खाने की वजह से बच्चे बीमार पड़े। बच्चों के मुताबिक गुरुवार दोपहर खिचड़ी खाने के बाद उन्हें चक्कर, पेट में दर्द, उल्टियां होने लगीं। हालात बिगड़ता देख बच्चों को तुरंत पास के अस्पताल में भर्ती कराया गया।
नंतर चक्कर यायला लागली, पोटात दुखतं, अजून जेवणाला वास यायला लागला, डाळीचा पण आंबट वास येतो।
जेवण कच्चे राहतं, डाळ पण कच्ची राहते आणि आजच वेगळं जेवण राहतं आणि डोकं दुखायला लागलं, चक्कर पण कोण कोणाला यायला, पोटात पण दुखायला लागलं, हातपाय दुखायला लागले।
घटना की जानकारी तुरंत घर वालों को दी गई। अस्पताल में अपने बच्चों को देखने पहुंचे घर वाले भी इस घटना से बेहद हैरान थे।
इस्कॉनच्या जे दुपारचा त्यांचा डब्बा येतो त्या डब्बा खाल्यानंतर त्यांना विषबाधा झाली असं मला समजलं।
सभी बीमार बच्चे पहली से सातवीं क्लास के हैं। गंभीर रूप से बीमार बच्चों का इलाज चल रहा है। कुछ बच्चों का प्राथमिक उपचार करके घर भेज दिया गया। वहीं मामले के सामने आने के बाद जांच की मांग उठने लगी है। Bureau report, Rajya Sabha TV.
Haryana सरकार ने जाट आरक्षण आंदोलन के दौरान लापरवाही बरतने के आरोप में रोहतक के पुलिस महानिरीक्षक श्रीकांत जाधव को निलंबित कर दिया है। साथ ही दो डीएसपी अमित दहिया और अमित भाटिया को तत्काल प्रभाव से निलंबित कर दिया गया है। हिंसा के दौरान कर्तव्यों का पालन न करने के आरोपों में ऐसा किया गया है। इस बीच आईपीएस संजय कुमार को श्रीकांत जाधव की जगह रोहतक का नया महानिरीक्षक नियुक्त किया गया है। साथ ही हरियाणा सरकार ने एडीजीपी बीके सिन्हा को जाट आरक्षण के दौरान हुए प्रदर्शन और हिंसा मामले की जांच के लिए नोडल जांच अधिकारी नियुक्त किया है। इस बीच हरियाणा पुलिस ने दावा किया है कि आंदोलन के दौरान कुछ विघटनकारी ताकतें स्थानीय युवाओं के साथ शामिल हो गई थी। सिन्हा ने दावा किया है कि खुफिया एजेंसियों ने इस बारे में इनपुट दिया है। फिलहाल जींद में 50 मामले दर्ज किए गए हैं। जांच के बाद इन मामलों में पुलिस जरूरी कदम उठाएगी।
उस भीड़ में मुझे ऐसा लगता है कि आरक्षण के नाम वाले शायद 20 परसेंट लोग भी नहीं थे। उपद्रवी लोग जिनका कि आरक्षण से कोई लेना देना नहीं है, जो सिर्फ सिर्फ समाज में विघटन चाहते हैं, लूट चाहते हैं, वो ये चाहते हैं कि भीड़ का फायदा उठा के और लूटने की कोशिश करें।
उपराष्ट्रपति मोहम्मद हामिद अंसारी ने गुरुवार को अपने आवास पर प्रशिक्षु आईएएस अधिकारियों से मुलाकात की। इस मौके पर उपराष्ट्रपति ने कहा कि अधिकारियों को अपने कार्यभार के अलावा सरकार की नीतियों और कार्यक्रम को भी कार्यान्वित करने पर ध्यान देना चाहिए। पिछले साल नवंबर में एलओसी के करीब तंगधार सेक्टर में सेना के शिविर पर हमले के मामले में छह आतंकियों को गिरफ्तार किया गया है। पकड़े गए आतंकियों में एक पाकिस्तान का नागरिक है। सुरक्षा बलों ने उत्तरी कश्मीर के बारामूला जिले में एक आतंकी मॉड्यूल का भी पता लगाया है। पुलिस को शहर में एक पाकिस्तानी आतंकी के घुसने की सूचना मिली थी, जिसके बाद उसकी तलाश में सुरक्षा बलों ने बारामूला जिले में एक सर्च ऑपरेशन चलाया था। इस ऑपरेशन के दौरान सुरक्षा बलों ने जैश ए मोहम्मद के आतंकी मोहम्मद सिद्दीक उर्फ शाहिद को गिरफ्तार किया, जो पाकिस्तान के सियालकोट का रहने वाला है। मॉड्यूल के पांच और सदस्यों को भी गिरफ्तार किया गया है। भारत जैश ए मोहम्मद सरगना मौलाना मसूद अजहर को अंतर्राष्ट्रीय आतंकवादी घोषित कराने के लिए संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद पर दबाव बनाएगा। इसके लिए जल्द ही संयुक्त राष्ट्र में प्रस्ताव पेश किया जाएगा। विदेश मंत्रालय ने कहा है कि जैश ए मोहम्मद आतंकवादी संगठन की सूची में है, लेकिन उसके सरगना को अंतर्राष्ट्रीय राजनीति की वजह से आतंकवादी नहीं माना गया है। पिछली बार 2009 में भारत की तरफ से ऐसा प्रयास हुआ था, लेकिन चीन की असहमति की वजह से वो प्रयास नाकाम हो गया था। मसूद अजहर के अलावा भारत जमात-उद-दावा और लश्कर तैयबा के आजम चीना को भी अंतर्राष्ट्रीय आतंकवादी की सूची में डालने के लिए दबाव बनाएगा।
We will be moving the 1267 committee to also include the name of Masood Azhar on the sanctions list. It's a great anomaly that the organization Jaish-e-Mohammed is listed, but not its leader.
Bharat का मानना है कि दक्षिण चीन सागर में एक तरफा कार्रवाई से तनाव बढ़ेगा। दक्षिण चीन सागर में कार्रवाई को लेकर भारत ने कहा कि सभी देशों को सागर में एक तरफा कार्रवाई से बचना चाहिए। इस अंतर्राष्ट्रीय जल क्षेत्र में दबदबा कायम करने को लेकर किए जा रहे चीन के निर्माण कार्य पर प्रतिक्रिया जाहिर करते हुए विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता विकास स्वरूप ने ये बात कही। उन्होंने कहा कि उन्नीस सौ बयासी के United Nation Convention on Law of the Sea के मुताबिक अंतर्राष्ट्रीय जल क्षेत्र से होकर गुजरने के अधिकार पर रोक नहीं लग सकती। दक्षिण चीन सागर में अपने सैन्य ठिकानों को सही ठहराते हुए चीन ने इसके वुरी द्वीप पर मिसाइलें तैनात की थीं।
भारत ने चक्रवाती तूफान से परेशान फिजी के लिए 44 टन राहत सामग्री भेजी है। इसमें दवाएं, भोजन और टेंट जैसे जरूरी सामान हैं। सामग्री को वायुसेना के विमान सी सेवेंटीन ग्लोब मास्टर से भेजा गया है। इसके अलावा भारत ने विनाशकारी तूफान के बाद मुश्किल समय से गुजर रहे फिजी को एक मिलियन डॉलर की तुरंत आर्थिक सहायता भी दी है। विंस्टन तूफान शनिवार को फिजी के तट से टकराया था। विंस्टन तूफान की चपेट में आकर अब तक 44 लोगों की जान जा चुकी है और हजारों लोग बेघर हो चुके हैं। आतंकी संगठन आईएस ने ट्विटर और फेसबुक के सीईओ को जान से मारने की धमकी दी है। संगठन ने एक नया वीडियो जारी किया है जिसमें सोशल नेटवर्किंग साइट पर उनके कंटेंट को ब्लॉक करने पर नाराजगी जताई गई है। फेसबुक सीईओ मार्क जुकरबर्ग और ट्विटर सीईओ जैक डोर्से का फोटो इस वीडियो में दिखाया गया है। हाल ही में दोनों नेटवर्किंग साइट्स ने आतंकी संगठन से जुड़े अकाउंट को बंद करने का ऐलान किया था। इन कंपनियों के सीईओ का कहना है कि वो ऐसी धमकियों को तवज्जो नहीं देते। और आखिर में हेडलाइंस पर एक नजर। राज्यसभा में अवरोध से मंत्री का जवाब नहीं हुआ पूरा। विपक्ष का सरकार पर तनाव और टकराव बढ़ाने का आरोप। जेटली ने कहा, देश तोड़ने की सोच का नहीं होना चाहिए समर्थन। रेल बजट में रेलवे की माली हालत बेहतर बनाने पर जोर, नहीं बढ़ा यात्री किराया और माल भाड़ा। 2020 तक सबको कंफर्म टिकट का वादा। संसद में आज आर्थिक सर्वे, वित्त मंत्री अरुण जेटली करेंगे पेश। अर्थव्यवस्था के आंकड़ों के साथ भविष्य की नीतियों का होगा खाका। कन्हैया फिर एक दिन की पुलिस हिरासत में, उमर खालिद और अनिर्बन के से आमने सामने होगी पूछताछ। पटियाला कोर्ट परिसर मारपीट मामले में सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई आज। हरियाणा में लापरवाही बरतने के आरोप में रोहतक के आईजी श्रीकांत जाधव निलंबित, दो डीएसपी पर भी गिरी गाज। पुलिस का दावा, हिंसा करने में बाहरी लोग भी शामिल। और फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। आगे देखिए देश देशांतर। नमस्कार।